हरिओम प्रिय दर्शकों, यदि आपकी mean Rashi या मीन लग्न है तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, जैसे आपने थंबनेल में पढ़ा कि ब्रह्मांड का सबसे ताकतवर ग्रह आपके साथ है, दूर होंगी समस्याएं, रंक को भी राजा बनाएंगे शनिदेव। कैसे बनाएंगे, कब बनाएंगे? शनिदेव अभी नहीं, जनवरी से ही कुंभ राशि में गोचर कर रहे हैं, परंतु अभी तक कुछ हुआ नहीं। आपने जनवरी से लेके अभी तक हजारों वीडियो देख चुके, जीवन में ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा, ये परिवर्तन ग्रह कर रहा है, वो परिवर्तन कर रहा है, पर हुआ कुछ नहीं। क्यों नहीं हुआ? होगा कि नहीं होगा सब जानेंगे, परंतु वीडियो को स्किप नहीं करना है, पूरी वीडियो देखना है। यदि आपने लास्ट तक इस वीडियो को देख लिया तो अगली वीडियो दूसरी आप देखते ही समझ जाएंगे कि हाँ होगा कि नहीं होगा। यदि आपको समझना है तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। चलिए चर्चा करते हैं। शनिदेव कुंभ राशि में जनवरी से ही गोचर कर रहे हैं, परंतु वो अब आपको रिजल्ट देंगे। ये मैं प्रूफ के साथ बताने वाला हूं। प्रूफ कैसा वो भी देखिएगा। चलिए सबसे पहले जान तो लें क्या देंगे, तब ना प्रूफ दें कि हाँ कुछ होगा कि नहीं होगा। इस वीडियो में भी आपका टाइम पास होने वाला है, ऐसा तो नहीं, ये भी जानेंगे। चलिए, शनिदेव अभी आपके व्यय भाव में, द्वादश भाव में गोचर कर रहे हैं और आपके आय भाव एकादश भाव के भी अधिपति शनिदेव ही बन रहे हैं। तो यहाँ पर शनिदेव विराजमान होके यदि आपको कोर्ट कचहरी का चक्कर लग रहा था, यहाँ पर विजय दिलवाएंगे। पैसे आतो, आते तो थे पर खर्च हो जाते थे, बचते नहीं थे। खर्च इतना ज़्यादा हो चुका था कि कमाई कितनी भी हो जाए पर मालूम नहीं पड़ रही थी। <clears throat> साथ में घर परिवार में कलह का माहौल, दिन प्रतिदिन बिना कोई कारण के वाद विवाद होना, आपकी वाणी से जो बातें निकलती थी तो लोगों को चुभती थी, लोग शत्रु बन जाते थे। पैतृक संपत्ति को लेके झगड़े, समस्याएं वो दूर होंगे। घर परिवार में कलह का माहौल दूर होगा, आपस में प्रेम बढ़ेगा, साथ में शत्रु वृद्धि, जैसे कि शत्रुओं की बाढ़ लग रही, लग गई हो, अब वहां से भी छुटकारा मिलने वाला है। कर्ज की स्थिति यदि बन गई थी तो कर्ज से मुक्ति मिलेगी। साथ में आप रोगों से पीड़ित थे, एक बीमारी गई कि दूसरी आई नहीं, कभी आपको तो आप, कभी आपके परिवार को, अब यहाँ से भी छुटकारा मिलने वाला है, आरोग्यता की प्राप्ति होने वाली है। साथ में मेहनत तो बहुत करते थे परंतु रिजल्ट नहीं, अर्थात भाग्य का साथ नहीं मिल रहा था, भाग्य का भी साथ होगा। भगवान के प्रति अब रुचि भी बढ़ेगी, धर्म के प्रति अब लगाव भी बढ़ेगा। साथ में सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट कौन सा? पैसा। अब आपके आय में भी वृद्धि होने वाली है। अभी तक तो हो ही रही थी, जो हो रही थी अब जबरदस्त होगी। <clears throat> यदि आप बड़े भाइयों से वाद विवाद हो रहे थे वो भी अब दूर होने वाले। तो इतना कुछ शनिदेव आपको अब देने वाले हैं। आपने एक से दो मिनट में समझ लिया, चाहे परिवार की स्थिति हो, कलह का माहौल बना हुआ हो, पैतृक संपत्ति को लेकर समस्याएं हो, चाहे शत्रु बाधा हो, रोग बहुत ज़्यादा परेशान कर रहे हों, या तो आय में बाधाएं बन रही हों, तो अब समस्याओं से छुटकारा मिलेगा और आय में वृद्धि होगी। क्यों होगी, कैसे होगी, आइए जानते हैं। यहाँ से समझना बहुत महत्वपूर्ण है, पूरे ध्यान से सुनिएगा, ना समझ में आए एक बार दोबारा सुनिएगा, पर समझिएगा जरूर, क्योंकि ये बातें आपने समझ लिया ना तो आपका समय बचेगा और आप हर वीडियो जब सुनेंगे, कोई भी वीडियो, तो आप समझ पाएंगे कि हाँ जो बताया जा रहा है तो ऐसा होगा कि नहीं होगा। यहाँ पर अब जैसे देखिए, शनिदेव कुंभ जनवरी से ही यहाँ विराजमान है कुंभ राशि में, इनकी ये मूल त्रिकोण राशि है। अब मूल त्रिकोण राशि में है, एक प्रश्न और भी बीच में उठ रहा है कि चलिए ठीक है, साढ़े साती तो चालू हो गई है mean Rashi वालों की, आप बोल रहे हैं बहुत अच्छा है। क्यों अच्छा है? क्योंकि अपनी ये मूल त्रिकोण राशि में, और जब कोई ग्रह शुभ स्थिति में होता है तो अच्छे रिजल्ट देता है। अब कहेंगे ये तो कारक नहीं है mean Rashi वालों के लिए, mean लग्न वालों के लिए, फिर भी अच्छा क्यों? क्योंकि ये अपनी मूल त्रिकोण राशि में, अभी तक ये बकरी थे, अब मार्गी हुए हैं। जब कोई ग्रह मूल त्रिकोण राशि में होता है, मार्गी हो जाता है, अभी तक जब ये जनवरी से आए थे तो ये बहुत कमजोर थे अंश बल से, फिर जैसे ही थोड़ा इनका अंश बल बढ़ा वक्री हो गए। ये रिजल्ट चाहते हुए भी नहीं दे रहे थे, परंतु अब देंगे। जानते हैं शनिदेव का द्वादश भाव में ये व्यय भाव है, यहाँ पर ये कारक बन जाएंगे शनिदेव आपके लिए। तो शनिदेव अब क्योंकि ये अंशबल से मजबूत हो चुके हैं, वक्री से मार्गी हो चुके हैं, इसके अलावा इसीलिए रिजल्ट देंगे। इसके अलावा देवगुरु बृहस्पति भी अब चांडाल योग से मुक्त हो चुके हैं। राहु केतु का भी राशि परिवर्तन होने वाला है। इसीलिए आपके जीवन में जो समस्याएं थी वो शनिदेव और देवगुरु बृहस्पति अब संभालेंगे। देवगुरु बृहस्पति आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देने वाले हैं। अब हम समझते हैं कि बहुत सारी वीडियो आप देखते हैं पर रिजल्ट नहीं मिलता है। उसका कारण ये है कि जैसे आपने अभी देखा, ये गोचर की स्थिति के अनुसार शनिदेव आपके द्वादश भाव में गोचर कर रहे हैं, बहुत अच्छी स्थिति में, परंतु आपकी जन्म कुंडली में वो पीड़ित है, वो पाप मध्यस्थ में है, शत्रु राशि में बैठे हैं, अंश बल से कमजोर हैं, किसी त्रिक भाव में बैठे हैं। त्रिक भाव में वैसे तो पापी ग्रह बली होते हैं, परंतु वो षट बल से ही कमजोर हैं। कहीं राहु से संबंध बन गया है, षडाष्टक योग में है, चंद्रमा के साथ विष योग बना रहे हैं, और भी ऐसे दुर्योग हैं यदि वो बना रहे हैं तो इसीलिए फिर आपको रिजल्ट नहीं मिलता। परंतु वो यदि शुभ स्थिति में है, कहीं वो शुभ ग्रह से दृष्ट है, कहीं स्वराशि के होके केंद्र में बैठ गए हैं, सस नामक पंच महापुरुष योग बना के बैठ गए हैं, व्यापार योग बना के बैठ गए हैं, शत्रुहंता बना के बैठे हुए हैं, आपके लिए वो कारक ग्रह साबित हो रहे हैं। तो फिर शनिदेव यदि अंश बल से भी मजबूत हैं, षट बल से भी मजबूत हैं, इस तरह यदि वो अच्छी स्थिति में हैं तो आपको अच्छे रिजल्ट देने ही वाले हैं। फिर जो बताया जाता है वो मिलेगा। इसीलिए हमेशा ये ध्यान रखिए कि गोचर में ग्रहों की स्थिति जो है बहुत अच्छी स्थिति है या बहुत खराब है, तो क्या आपकी जन्म कुंडली में वैसे ही स्थिति है? यदि सेम स्थिति है तो जो बताया गया वैसा होगा, परंतु यदि बदलाव हो गया है तो रिजल्ट में भी बदलाव हो जाएगा। इसलिए हमेशा जन्म कुंडली जरूर चेक करिए। साथ में अब जैसे 2023 तो जाने ही वाला है, अब 2024 आएगा, तो पूरे वर्ष का आप विश्लेषण करवा सकते हैं। दिए हुए नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपॉइंटमेंट ले सकते हैं, और उसके बाद आप अपने 2024 कैसा रहेगा आपके लिए ये जान सकते हैं विश्लेषण करवा के। इसके अलावा वार्षिक राशिफल भी आ चुका है, चैनल में है, आप देख सकते हैं यदि आपने अभी तक नहीं देखा है। और साथ में प्रिय दर्शकों, अब हम जान लेते हैं उपाय की। आपने तो समझ लिया ना कि कैसे रिजल्ट मिलता है या नहीं मिलता, क्यों होता है। अब हम उपाय की बात करते हैं। संभव है अभी तक बहुत सारे लोग चले गए होंगे, बोल रहे होंगे कि पंडित जी गुरु जी टाइम पास कर रहे हैं। यदि आप अभी तक बने हैं तो आइए उपाय की बात करते हैं। तो उपाय की बात करें तो शनिदेव के मंत्रों का ओम प्राम प्रीम प्रोम सह शनये नमः, या तो अन्य मंत्र भी हैं शनिदेव के, उनका भी जप कर सकते हैं, कम से कम एक माला, ज़्यादा जितना जप सकें। शनि चालीसा का आप पाठ कर सकते हैं। ये आपको संध्या काल या तो रात्रि में करना है। और हनुमान जी की भी आराधना करें तो और भी अच्छे शनिदेव रिजल्ट देंगे। और इसके अलावा आपको सत्य के रास्ते में चलना है। झूठ से जितना ज़्यादा बचे, जितना ज़्यादा आलस्य से बचें, उतना ही बेहतर है। जितना ज़्यादा आप कर्म करेंगे, सत्कर्म करेंगे, जितना ज़्यादा लोगों को हेल्प करेंगे, हेल्प कैसे करना है, इंडिपेंडेंट बना के। कोई आपके पास पैसा मांगने आया तो आपने क्या किया, पैसा दिया या नहीं दिया वो महत्वपूर्ण बात नहीं है। महत्वपूर्ण बात यह है कि आपने उसको एक रास्ता बता दिया कि तुम खुद पैसा कमा सको। इस तरह लोगों की हेल्प करना, अर्थात इंडिपेंडेंट बनाना है, उनको उनके पैरों में खड़ा करना है। यदि आपने ये काम कर दिया तो शनिदेव इन उपायों को करने से, अर्थात सतमार्ग में चलने से, लोगों की हेल्प करने से, बड़ों का सम्मान करने से, आलस का त्याग करने से जीवन में वृद्धि होती है, जीवन में शनिदेव का साथ मिलता है। शनिदेव यदि खराब स्थिति में भी हैं तो अच्छे रिजल्ट देना चालू कर देते हैं इन उपायों से। अब कहेंगे कि आपने तो दो तीन ही उपाय बताया, बहुत लोग तो दस दस उपाय बताते हैं। अरे भैया दो तीन तो कर लो, दस को छोड़ो, दो तीन ही कर लो। यही उपाय शनिदेव को, शनिदेव के आपने कर लिया तो आपके जीवन में शनिदेव बहुत अच्छे रिजल्ट देंगे। मुझे पता है, कहेंगे कि गुरुजी आपने देखा नहीं, साढ़े सात का प्रारंभ हो चुका है, पता है मुझे, फिर भी मैं कह रहा हूँ, क्यों बता भी दिया क्यों कह रहा हूँ। तो इसीलिए प्रिय दर्शकों, कर्म करिए, कर्म से पीछे मत हटिए, तो शनिदेव आपको देंगे। और यदि आप अभी तक बने हैं तो कमेंट में जय शनिदेव लिखना है आपको, और लिखना नहीं है खाली, स्मरण भी करना है शनिदेव का। बोलते जाइए, लिखते जाइए, जितने बार आप लिख सकते हैं।
बस इतनी ही जानकारियाँ थी। और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा, लाइक करिए या ना करिए वो आपकी इच्छा है, शेयर करिएगा। क्यों? क्योंकि ये जो सब महत्वपूर्ण बातें हमने की, आपका भी समय गया, तो ये हर व्यक्ति तक जानकारी पहुंच सके। यदि आपको कोई नज़दीकी हो तो उनको बोल भी दीजिए कि पूरा वीडियो देखना, क्योंकि यदि एक बार समझ लिए आपका टाइम एक बार बर्बाद होगा, ठीक है, पर दोबारा से तो बचेगा। प्रिय दर्शकों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।